हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से आप ही के इस एक महीने पुराने ब्रांड न्यू चैनल पे। तो geology में दोस्तों हम लोगों ने लेयर्स के बारे में जान लिए थे कि हमारे अर्थ पे कैसे कैसे लेयर्स होते हैं और भूकंप का असर हमें कहाँ से कहाँ तक अच्छे से देखने को मिलता है, एपिसेंटर पे कैसा होता है, ये सारे चीज़ हम लोगों ने जान ली थी। जाते जाते मैंने आप लोगों से कहा था कि हम लोग अब जो है lava कैसे निकलता है, कहाँ से ज्वालामुखी फटता है, उनसे क्या क्या चीज़ें बनती है, ये सब सारे चीज़ों के बारे में हम जानने वाले थे। तो वही चीज़ आज हम जानेंगे कि क्या क्या असर होता है या फिर lava वगैरह कहाँ से निकलता है। तो बेसिक हम शुरू करेंगे आज हम उससे बनने वाले चट्टानों से, ठीक है। किससे? चट्टानों से। चट्टानों से शुरू करते हैं, कैसे बनता है ये सब अभी हम जान आगे जानते हुए चलेंगे। तो जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि ये हमारा पृथ्वी का कुछ कट किया हुआ भाग है, जिसे अध्ययन करने के लिए कुछ इस तरह से काट करके निकाला गया है। ऊपर वाला भाग था क्रस्ट, ठीक है। इस क्रस्ट में मैंने आप लोगों को बताया था कि जहाँ पर नदी समुद्र है वो वाला भाग जो है कुछ धंसा हुआ था होता होता है, कुछ इस तरीके से धंसा हुआ है, ठीक है। यहाँ पर है ये समंदर, ये वाला भाग देखिए समंदर है, और बाकी जो यहाँ पर बच गया ये वाला भाग है वह भूमि। इस भूमि वाले भाग को हम कहते हैं भूपर पट्टी। लेकिन ये जो समंदर है, समंदर को हम लोग, पानी को हम लोग क्या कहते हैं, हाइड्रो, ठीक है, हाइड्रो हम पानी को कहते हैं। तो इस इस वाले समुंदर वाले स्तर को हम लोग कहेंगे क्या, हाइड्रोस्फीयर, ठीक है। हाइड्रोस्फीयर हम समुंदर वाले भाग को कहेंगे। लेकिन ये समुंदर दोस्तों पूरा पूरा कोर तक नहीं आया हुआ है, इस समुंदर का भी नीचे कोई तल है। ये ये देखिए ये वाला काला वाला पार्ट, ये कोई तल है, और इस तल को हम कहते हैं लिथोस्फीयर। क्या कहेंगे दोस्तों, लिथोस्फीयर, ठीक है। समुंदर के निचले वाले तल को हम कहते हैं लिथोस्फीयर, और इस वाले भाग को हम क्या कहते हैं, भूपरपट्टी, जहाँ पर हम रहते हैं, ठीक है, भूपरपट्टी। अब देखिए क्या होता है कि समुंदर के नीचे वाला जो तल शुरू होता है उससे हम लिथोस्फीयर कहते हैं, ठीक है। और सारी चट्टानें जो है ना यहीं से जो है निकलना शुरू हो जाती है। सारी चट्टानें जो ज्वालामुखी से बनती हैं वो यहाँ से निकलना शुरू हो जाती है। तो इसमें जो है सबसे शुरू में जो चट्टान बनता है ना, ठीक है, जो ज्वालामुखी से फटने के बाद जो पहला चट्टान बनता है वो उसका नाम हो जाता है पहले आग्नेय चट्टान। नाम कैसे पड़ा, क्यों पड़ा, ये सब जानेंगे। आग्नेय चट्टान, ठीक है, इसे हम इंग्लिश में कहते हैं इग्निस इग्निशियन रॉक, igneous rock, ठीक है। और फिर इसके बाद बनता है क्या, अवसादी। अवसाद मतलब समझ गए होंगे आप लोग, कचरा, कुछ छटे फटे मटेरियल्स होंगे जिनसे कि ये चट्टान बनता है। उसके बाद बन जाता है रूपांतरित चट्टान, ठीक है, रूपांतरित चट्टान। ये सारे चीज़ें कैसे बनती हैं ये कुछ ना कुछ तो नाम से स्पष्ट पता चल ही जा रहा होगा, बहुत सारा आंसर तो नाम में ही छुपा होता है, ठीक है। ये ऐसा कुछ बनता है। ये जो है शुरू में ज्वालामुखी से बनने वाले कुछ चट्टानों के नाम हैं। अब क्या होता है दोस्तों, देखिए पृथ्वी के नीचे, पृथ्वी के नीचे ज्वालामुखी है, ठीक है, ये समझ जाइए ज्वालामुखी, ये वाला भाग ज्वालामुखी है, ये पृथ्वी के नीचे वाले भाग में है, ठीक है, मेंटल वाले भाग में जहाँ पर ज्वालामुखी जो है फटता है। अब यहाँ से जब फट करके ज्वालामुखी निकलता है ऊपर की ओर, ठीक है, ऊपर की ओर जब निकलता है तो ये कई दिशाओं में ये फैल जाता है, कुछ इस तरीके से। ये ज्वालामुखी है कुछ इस तरीके से फैल जाता है। तो इस ज्वालामुखी से जब ये आग की लपटें निकलती हैं, गर्म धधकती हुई प्लाज्मा अवस्था में जो आग की लपट लपटें निकलती हैं, इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, magma. क्या कहेंगे दोस्तों, magma. और यही magma जब आगे चल करके ठंडा हो जाता है, ठीक है, ठंडा होकर के जब एक जगह ये जमा होने लगता है, फिर भी बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं हुआ होता है, एक इंसान को जलाने के लिए काफ़ी होता है, ये एक जगह जाके जब जमा हो जाता है तब इसे हम क्या कहते हैं दोस्तों, lava. इंग्लिश और हिंदी दोनों में हम इसे कहते हैं lava, ठीक है। और इसी lava से जब चट्टान का रूप, जब एक चट्टान बन जाता है, जब ये lava ठंडा होकर के एक बड़े चट्टान का रूप ले लेता है, ठीक है, बड़े चट्टान का जब ये रूप ले लेता है तब हम इसे क्या कहते हैं, आग्नेय चट्टान। आग से बना है इसलिए हम इसे कहते हैं आग्नेय चट्टान, ठीक है। क्योंकि ये सबसे पहले बना है, ये इस चट्टान का निर्माण सबसे पहले हुआ है, इसलिए हम इसे प्रारंभिक चट्टान भी कह देते हैं, ठीक है, प्रारंभिक चट्टान, क्योंकि इस चट्टान का निर्माण जो है सबसे पहले हुआ है, प्रारंभिक चट्टान, इसलिए हम इसे कह देते हैं आग्नेय चट्टान को ही प्रारंभिक चट्टान कहते हैं, ठीक है। अब होता यह है कि ये चट्टान तो देखिए lava के सूखने से बन गया, ठीक है, जब ये जैसे जैसे ये lava सूखता गया, ठंडा होता गया, ये बड़ा होता गया, तो ये चट्टान का रूप लेता गया। लेकिन ये ऐसे ही तुरंत चट्टान नहीं बन जाता है, ये इसको बनने में कई हज़ार सालों का समय लग जाता है, ठीक है। जैसे ये ठंडा हुआ, फिर इसके ऊपर साल दर साल इसके ऊपर मिट्टी की परतें चढ़ती गई, साल दर साल मिट्टी की परतें इसके ऊपर चढ़ती गई, ठीक है।
तो जैसे जैसे इसको खोद कर निकाला गया तो फिर ये जब चट्टान निकले उसके बाद इसे कहा गया क्या, अग्नि चट्टान, इग्निशियस रॉक, ठीक है। तो दुनिया में जितने भी चट्टान अभी पाए जाते हैं ना, तो 95% जो है यही चट्टान पाए जाते हैं, इग्निशियस रॉक, आग्नेय चट्टान। तो इन चट्टानों का काम क्या होता है, ठीक है, <clears throat> दुनिया में, ठीक है, लिख लेते हैं पहले, दुनिया में 95% आग्नेय चट्टान ही है, ठीक है, आग्नेय चट्टान है जो सबसे ज़्यादा पाए जाते हैं, ये आग्नेय चट्टान। अब क्या होता है कि ये दो रंगों में होते हैं, ये दो रंगों में होते हैं। कौन कौन से रंग में होते हैं? पहला तो होता है ग्रे कलर का, इमेज में आपको दिख रहा होगा ग्रे, और दूसरा ये होता है काला रंग का, ठीक है, काला रंग का। इसी ये ग्रे जो ग्रे कलर का जो पत्थर होता है इसे हम कहते हैं ग्रेनाइट, ग्रेनाइट पत्थर। क्या होता है दोस्तों इसे? ग्रेनाइट पत्थर। और ये जो काला कलर का पत्थर है इसे हम कहते हैं बेसाल्ट। क्या कहते हैं इसे? हम कहते हैं ग्रेनाइट, इसे हम कहते हैं बेसाल्ट। ग्रेनाइट पत्थर का यूज़ कहाँ होता है दोस्तों? ये वाला पत्थर जो है सॉलिड होता है, मजबूत होता है, इसलिए इस पत्थर का यूज़ हम करते हैं अपने घरों की ढलाइयों में या फिर हैवी हैवी जितने भी काम किए जाते हैं ये सारे जो है ग्रेनाइट पत्थर से किए किए जाते हैं, ठीक है। बेसाल्ट पत्थर का भी यूज़ हो, होता है, लेकिन ये कहाँ होता है, बहुत कम होता है, क्योंकि ये थोड़ा सा ढीला होता है, तो इसका इस पत्थर का यूज़ थोड़े कम जगहों में होता है। कहाँ होता है ये भी आप लोगों को बताता हूँ अभी, ठीक है। होता यह है कि दोस्तों ये देखिए चट्टान तो पहले बन गए, ठीक है, ये चट्टान बन गए, लेकिन क्या आप लोगों को मैंने मैंने इस स्थलाकृति में बनाया था, बताया था कि हवा या पानी किसी को भी एक जगह स्थिर रहने नहीं देती है। उसी तरह से इन चट्टानों को भी हवा या फिर पानी एक जगह स्थिर रहने नहीं देगी, ठीक है। इसके ऊपर पानी बार बार गिरता रहेगा, बार बार यहाँ से बहता रहेगा। जैसे ये देखिए ये चट्टान है, ये इसके ऊपर से पानी, इसके ऊपर पानी गिर रही है, ऊपर भी बारिश से पानी गिर रहा है और नीचे से भी नदियों से पानी मान लीजिए यहाँ से बह रहा है, ठीक है, ये बह रहा है। तो इससे क्या होगा कि नीचे जो पानी बह रहा है ना, तो इसको काटता रहेगा, छांटता रहेगा, इसको काटता रहेगा, छांटता रहेगा, और इससे जो काट छांट होगा वो वो काट छांट वाला जो हिस्सा बचेगा, जो अवसाद या कचरा बचेगा, वो आगे जाके कहीं ना कहीं वो जमा होने लगेगा, ठीक है, वो आगे जाके कहीं ना कहीं वो जमा होने लगेगा। और जमा कैसे होता है दोस्तों, आप सभी को पता है, वो निक्षेपण की प्रक्रिया के फलस्वरूप होता है। यहाँ पर तो अपक्षय और अपरदन हो गया, मार काट करके यहाँ पर अपक्षय अपरदन हो रहा है। अब जहाँ पर जमा होना है निक्षेपण के कारण, वहाँ पर ये निक्षेपण के कारण जमा हो जाता है, लेकिन ये तल के कटने छटने के कारण जमा हुआ है, इसलिए हम इसे कहते हैं तलछट्टी चट्टाने।
तलछट्टी चट्टान क्यों कहते हैं? क्योंकि ये पानी के अपक्षय अपरदन के फलस्वरूप बना है, काट छांट करते हुए बना है और निक्षेपण के फलस्वरूप आगे जा कर के ये जमा हो गया है, जिसके कारण से हम इसे कह देते हैं तलछट्टी चट्टान। ठीक है, तलछट्टी चट्टान कहते हैं और इसे ही हम कहते हैं परतदार चट्टानें भी, परतदार चट्टान। अब आप लोगों के मन में सवाल उठ रहा होगा कि परतदार चट्टान इसे कैसे कहते हैं। पहला तो आप लोगों को समझ आ गया कि इसके नदियाँ जो है नीचे से बही तो तल इसके कट गए, छट गए, तो उसे जो है जो चट्टान बन गया तो उसे हम हमने कह दिया तलछटनी चट्टान। अब इसे परतदार चट्टान क्यों कहेंगे? क्योंकि ये वाला जो चट्टान है ये ऊपर से भी यहाँ पर देखिए पानी बह रहा है, ठीक है, ऊपर से भी बारिश का पानी यहाँ बह रहा है, तो नीचे से जो भी चट्टान यहाँ बना हुआ है नीचे से तल छटने से ऊपर से भी देखिए पानी इसे काट रही है, ऊपर से भी पानी से काट रही है और इसके ऊपर जा कर के परत दर परत परत दर परत ये चढ़ती जा रही है, ठीक है। तो इसी के ऊपर और भी ज़्यादा अवसाद जमा होने के कारण और भी जो है चट्टानें बनती चली जाती हैं। इस कारण से हम इसे क्या कहते हैं, परतदार चट्टानें। और ये कोई दो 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 तीन सालों में नहीं हो जाता, करोड़ों सालों का वक्त लगता है, ठीक है। अब करोड़ों सालों के वक्त लगने के कारण क्या होता है दोस्तों, ठीक है, ये चट्टानें जब बन रही थी ना उस समय करोड़ों सालों तक ये चट्टानें जब बन रही थी तो इसमें तरह तरह के जीव जंतु जो है आकर के मर रहे थे। कभी पेड़ के अंश इसमें आके गिर जा रहे थे, कभी उनके टहनियाँ, कभी उनके पत्ते, तो कभी जीव, कभी जंतु इसमें आकर के वो मरने लगे, ठीक है, मर मरने लगे और वो परत दर परत परत दर परत दबने लगे। कुछ करोड़ों बाद सालों बाद ऐसा क्या ऐसा हुआ कि ये जो मरे हुए जंतु थे इनके कारण से <clears throat> इसमें ईंधन पैदा होने लगा। ईंधन कैसे पैदा होने लगा दोस्तों? जीवाश्म के कारण, ठीक है। कोई भी जीव जब मरता है तो वो करोड़ों सालों बाद वो ईंधन का रूप या फिर पेट्रोलियम पदार्थ का रूप वो लेने लगता है। क्यों लेने लगता है? जीवाश्म के कारण लेने लगता है, ठीक है। तो इसमें से फिर क्या करोड़ों सालों बाद ईंधन बनने लगता है परतदार चट्टानों में, ठीक है। इसी में क्या पाया पाया जाता है? ईंधन। इसी में ईंधन भी पाया जाता है, लेकिन ये करोड़ों सालों की प्रक्रिया होती है। यहाँ लिख लेते हैं, परतदार चट्टानों में ईंधन पाया जाता है, ठीक है। परतदार चट्टानों में ईंधन तो पाया जाता है, लेकिन यहाँ पर जीवों के अंश दब जाने के कारण इसी में क्या है, जीवाश्म भी इसी में बनता है, इसी में इसी में जीवाश्म भी बन जाता है।
इसमें क्या देखिए, पहले तो परत बन गई, परतदार चट्टानें कहला गई, फिर इसमें क्या जीव जंतु के अंश दबने लगे, जिससे फिर पेट्रोलियम पदार्थ मिलने लगे, इस जिससे इसमें ईंधन पाया गया, और इसी में जीव जंतु जमने लगे, जिससे इसे हम जीवाश्म जीवाश्म वाले स्थान या फिर जीवाश्म पा, पाया जाता है इसमें, ठीक है। और क्या होता है कि इसी में जो है ना बहुत सारे कचड़े जो है आकर के जमा होने लगते हैं, ठीक है। और कचड़ों को हम क्या कहते हैं, अवसाद। तो इसे हम क्या कहते हैं, अवसादी चट्टानें, ठीक है। अवसादी चट्टानें किसे कहते हैं, परतदार चट्टानों को ही अवसादी चट्टानें कहते हैं। इसे इंग्लिश में कहा जाता है सेडिमेंट्री rocks, सेडिमेंट्री rocks, ठीक है। अवसाद को हम क्या कहते हैं, सेडिमेंट्री rocks. और इसी जीवाश्म के कारण, जो जीवाश्म जरूरी नहीं है कि वो जीव जंतुओं के ही थे, यहाँ पर जैसा मैंने बताया कि पेड़ पौधे भी थे, तो इसी पेड़ पौधों के जीवाश्म बनने के कारण भी इसी में क्या पाया जाता है, इसी में कोयला, ठीक है, इसी में कोयला भी पाया जाता है, इसी में कोयला भी मिलता है। अब कोयला कितने प्रकार के होते हैं, कोयले की क्या क्या खासियत होती है, ये सबको आपको आने वाली वीडियो में पता चल जाएगा, ठीक है। स्पेशल जब आप लोगों को कोयला बताया जाएगा। अब क्या है कि इस वाले चट्टान में तो देखिए कोयला तक मिल गया। <clears throat> अब क्या होगा, अब आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि देखिए सबसे ज़्यादा बहुमूल्य धातुएं जो हैं वो कौन से चट्टानों में पाई जाएगी, ठीक है, परतदार चट्टानों में पाई जाएंगी या फिर आग्नेय चट्टानों में पाई जाएंगी, ठीक है, आग्नेय चट्टान में पाई जाएंगी कि पर, ये परतदार चट्टानों में पाई जाएंगे। लेकिन तो क्या होगा इसका आंसर, बहुमूल्य धातुएं जो है वो आग्नेय चट्टान में ही पाई जाएंगी, क्योंकि आग्नेय के नीचे क्या होता है, कोर, ठीक है, तो कोर वाले भाग में बहुत सारे जो है मेटल्स के टुकड़े होते हैं, बहुत सारे अच्छे अच्छे आधुनिक या फिर बहुमूल्य पदार्थें होती हैं जो कि कोर से निकलने के बाद वो पहले जाती हैं किस में जाएंगी, मेंटल में। उसके बाद से वहाँ जब मेंटल से फूटता है, उसके बाद उस जब आग्नेय चट्टान ज्वालामुखी से फूटने के कारण जब क्रस्ट से बाहर निकल जाता है तो वो सारे बहुमूल्य धातुएं जो हैं वो आग्नेय चट्टान में पाए जाएंगे और परतदार चट्टानों में जीवाश्म पाए जाते हैं, ठीक है। और इसी से अब क्या होगा कि देखिए देखिए ठीक है, अब इस परतदार चट्टानों में कुछ क्रियाएं होने लगेंगी, कुछ काम होने लगेगा। देखिए जैसे ये जो परतदार चट्टानें हैं ये करोड़ों साल से वो परत बनते जा रहा है, दबते जा रहा है, ठीक है। तो आप लोगों को जैसे मैं मैंने पहले बताया था कि जैसे जैसे पृथ्वी के नीचे हम जाते हैं वैसे वैसे टेम्परेचर बढ़ता चला जाता है, ठीक है। वैसे ही इन पर, परतों के साथ होता है, जैसे जैसे ये परत बनते जाते हैं भारी होते जाते हैं और भूमि में धंसते चले जाते हैं, भूमि में धंसते चले जाते हैं और इनके ऊपर बहुत सारे मिट्टी सब कुछ कूड़े करकट इनको और दबाते जाते हैं, दबाते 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 इनके ऊपर जो है पूरा पहाड़ बन जाता है और इनका आधा भाग जो है, आधा से ज़्यादा भाग वो भूमि में धंस जाता है। भूमि में धंस जाने के कारण कि नी, नीचे से इनको मिलता है बहुत सारा ताप, नीचे से इनको बहुत सारा मिल जाता है ताप और ऊपर से मिल जाता है इनको बहुत सारा दाब, ठीक है, बहुत सारा दाब, जिस ऊपर से तो ये दब जाते हैं और नीचे से ताप मिलने के कारण इनका रंग जो है वो रूपांतरित हो जाता है, बदल जाता है, ठीक है। बदल जाने के कारण इसे ही कहा, इसे कहा जाता है रूपांतरित चट्टानें, रूपांतरित चट्टानें, ठीक है। और यही चट्टानें जब रूपांतर हो जाती हैं, इनका जब आकार या फिर इनका शकल सूरत जब बदल जाता है तो ये बन जाते हैं क्या, संगमरमर, संगमरमर, ठीक है। ये संगमरमर कैसे बनते हैं, तो रूपांतरित चट्टानों के फलस्वरूप ही बन जाते हैं क्या, संगमरमर। रूपांतरित चट्टानों को कहा जाता है मेटामॉर्फिक rocks, ठीक है, मेटामॉर्फिक rocks कहा जाता है रूपांतरित चट्टानों को। इसी से बनते हैं संगमरमर। जैसे कि तलछट्टी चट्टानों, तलछटनी चट्टानों में, में बन गए थे परतदार, जिसमें मिल गए थे हमको जीवाश्म अवसाद, जिसके कारण हम कह दिए थे अवसादी चट्टानें, ठीक है। अब इसी से अवसादी चट्टानों से क्या बन जाते हैं, अवसादी चट्टानों से, अवसादी चट्टानों से बनते हैं बलुआ पत्थर, ठीक है, बलुआ पत्थर। अब इन बलुआ पत्थर का यूज कहाँ कहाँ होता है, जैसे कि हमारा जो लाल किला है वो बलुआ पत्थर से ही बना है, ठीक है। तो वो पत्थर सॉलिड तो है लेकिन थोड़ा सा ढीला है, जिस कारण से इनका यूज़ जो है वो ढलाई वगैरह में नहीं किया जाता है। जो हमारे जो कुम्हार होते हैं, मटका वगैरह बनाने वाले होते हैं, वो बलुआ पत्थर का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा रूप में करते हैं, जिसे, ठीक है, हमारा जो लाल किला वो बलुआ पत्थर से बन गया है, ठीक है। अब क्या होता है कि देखिए ज्वालामुखी के साथ एक और और क्रियाएं होने लगती हैं, ठीक है। जैसा कि मैंने आप लोगों को बता दिया कि पहले आग्नेय चट्टान बनता है, ठीक है। तो आग्नेय चट्टान मैंने आपको खाली पृथ्वी के ऊपर बताया, ठीक है। और इसके बारे में और जानकारी क्या है होगी, जैसे ये देख लीजिए, हम ये हमारा ये हो गया हमारा ज्वालामुखी। अब ज्वालामुखी की ये ऊपर वाला भाग है, लेकिन ज्वालामुखी फूटता कहाँ से है, को मेंटल वाले भाग से फूटता है, ठीक है। अब यहाँ पर मान लीजिए ज्वालामुखी धधक रहा है, धधक रहा है। अब यहाँ से ये फूट करके ये निकल गया, यहाँ से ये फूट करके निकल गया यहाँ पर, और ये बन गया आग्नेय चट्टान। अब आप लोग बोलेंगे कि ये हमको पता है, शुरू में जान गए थे, ठीक है। ये बन गया आग्नेय चट्टान। लेकिन क्या होता है देखिए, अब ध्यान से थोड़ा देखिएगा, ठीक है।
कभी-कभी क्या होता है कि यहाँ पर जो ज्वालामुखी फूट रहा होता है ना, वो पूरी तरह से अपने आ, मतलब अपने प्रचंड रूप में नहीं आ पाता है, जिसके कारण से ये ब्लास्ट तो करता है लेकिन इसका आग जो है ये पूरी तरह से पृथ्वी के बाहर तक नहीं निकल पाता है। कुछ जो है इसका आग ये पृथ्वी के सतह तक पहुंच करके भुड़ूस हो जाता है, ख़त्म हो जाता है, और कुछ जो है वो ज्वालामुखी के नज़दीक ही जा करके ख़त्म हो जाता है, बच जाता है सबसे नीचे ही। तो ये देख लीजिए एक, दो और तीन, तीन तरह की अवस्थाओं में आप लोगों को यहाँ आग्नेय चट्टान बनता हुआ नज़र आ रहा है, ठीक है। लेकिन ये वाला चट्टान जो है ये सबसे नीचे है, ठीक है। ये ये पहला नंबर का जो चट्टान दिख रहा है आप लोगों को, ये सबसे नीचे है। सबसे नीचे होने के कारण क्या है, इसे पाताल में हम मान लेते हैं, इसीलिए हम इसे कहते हैं पातालिक, पातालिक चट्टाने कहा कह देते हैं। इसको इंग्लिश में कहा जाता है प्लूटोनिक, ठीक है, इंग्लिश में इसे कहा जाता है plutonic rocks. और यहाँ पर चलिए आगे बताऊंगा क्या पाया जाता है, ठीक है। यह हो गया पा, पातालिक, ठीक है, पातालिक rocks. और ये वाला देखिए, ये जो सतह में आ, आकर के लटक गया है, इसे हम कहते हैं आंतरिक आग्नेय चट्टान, ठीक है, आंतरिक आग्नेय चट्टान। ये जो है पृथ्वी की सतह के करीब आकर फूटा हुआ है, ठीक है, इसे हम इसे हम कहते हैं आंतरिक आग्नेय चट्टान, क्योंकि ये पृथ्वी के करीब आकर के फूट गया है, और इसे ही हम कहते हैं मध्यवर्ती, ठीक है, इसे ही हम कहते हैं मध्यवर्ती आग्नेय चट्टान। और ये जो सबसे बाहर निकल गया है इसे हम कहते हैं बाएं बाह्य आग्नेय चट्टान, ठीक है। क्यों कहेंगे? क्योंकि ये बाहर निकल गया है अभी पृथ्वी से, ठीक है, तो हम इसे कहते हैं बाह्य आग्नेय चट्टान। अब यहाँ पर क्या क्या मिलता है, जितने भी बैसाल्ट पत्थरें होती हैं, बैसाल्ट, ठीक है, बैसाल्ट पत्थरें जो होती हैं वो इसी बाह्य आग्नेय चट्टान में ही पाई जाती हैं, ठीक है। और आंतरिक आग्नेय चट्टान को हम कहते हैं इग्नियस रॉक, ठीक है, इग्नियस रॉक कहते हैं। इसमें क्या है, लीथ जोड़ दिया जाता है। लीथ, लीथ किस चीज़ को बताता है? लीथ चट्टान को बताता है, जैसे कि बैकोलिथ, फैकोलिथ, है ना, लैकोलिथ, ये सारे जितने भी चट्टाने, लीथ यहाँ जहाँ पर भी शब्द जुड़ जाएगा समझ जाइए ये मध्यवर्ती चट्टान को बता रहा है, लीथ वाला भाग ये इसी में आ जाते हैं। लैकोलिथ, बैकोलिथ, फैकोलिथ वगैरह जितने भी चट्टाने हैं वो मध्यवर्ती चट्टानों में आ जाते हैं। और सबसे नीचे वाला चट्टान जो पातालिक वाला होता है, इसमें ग्रेनाइट गेब्रो वगैरह, इसमें ग्रेनाइट गैब्रो चट्टानें पाई जाती है सब, ठीक है। सबसे नीचे वाले में ग्रेनाइट गैब्रो, मध्य वाले में लीथ, ठीक है, बैकोलिथ, फैकोलिथ, और सबसे ऊपर वाले में बैसाल्ट, ठीक है। सारे जितने भी बैसाल्ट पत्थर जो हैं वो सबसे ऊपर वाले भाग में पाई जाएंगे। जैसा कि और यहाँ पर देखिए जो संगमरमर था वो हमारे, अगर आप गूगल सर्च करिएगा तो फिर संगमरमर हमारे भारत में राजस्थान के मरका, मर क्या होता है, मर, मकराने की जो खाई है वहाँ पर मिलता है संगमरमर। वहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज में कि कैसे मकराने की खाई ऊपर से दबी हुई है और नीचे से संगमरमर जो है निकल रहा है। ये नीचे से ताप मिल रहा है, ऊपर से दाब मिल रहा है, जिसके कारण से जो है संगमरमर बन रहा है। और ये भी जो है परतदार चट्टानों के रूपांतरण से हो रहा है। तो आशा करता हूँ दोस्तों आ, आज के इस वीडियो में आप लोगों को rocks या फिर चट्टानें अच्छे से समझ में आ गई होंगी। आने वाले भाग में आपको चट्टानों के बारे में और अधिक जानकारी दी जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, थैंक यू.